अर्जी लगा सकते हैं। परंतु श्याम भक्तों, अर्जी भी सोच समझ के लगानी चाहिए। ऐसा नहीं है कि हर दूसरे दिन अर्जी लगा रहे हैं, हर तीसरे दिन अर्जी लगा रहे हैं, हर चौथे दिन अर्जी लगा रहे हैं, तो ऐसी बात नहीं है। अर्जी एक बार लगाइए और ऐसी लगाइए कि बाबा श्याम हाथों हाथ उस बात को पूरी कर दें।
Bhajan Mntra Shakti, एक प्रार्थना भगवान से।
आप सभी श्याम भक्तों को जय श्री श्याम। श्याम भक्तों कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करते हैं अच्छे ही होंगे। श्याम भक्तों, बाबा श्याम को 2024 में यानी कि साल 2024 में nariyal wali अर्जी किस प्रकार से लगाएंगे ताकि बाबा श्याम आपकी अर्जियों को पूरी कर सके, आज इस वीडियो के माध्यम से हम आपको बताने जा रहे हैं। श्याम भक्तों, सबसे पहले बात करेंगे कि बाबा श्याम को अर्जी कब लगानी चाहिए, किस दिन लगानी चाहिए। तो श्याम भक्तों, जो अर्जी लगाने का दिन होता है वो आप किसी भी दिन बाबा श्याम को अर्जी ardas लगा सकते हैं। यानी कि श्याम भक्तों, इन बातों का ध्यान रखें कि जिस दिन भी आप बाबा श्याम को अर्जी या ardas लगा रहे हैं वो दिन शुभ होना चाहिए। यानी कि अगर आप शुभ दिन बाबा श्याम को अर्जी लगाते हो तो शुभ दिन कौन सा होता है श्याम भक्तों? तो श्याम भक्तों, हर दिन जो होता है वो किसी न किसी देवी देवताओं को समर्पित होता ही है, यानी हर दिन अपने आप में शुभ होता है। यानी कि श्याम भक्तों, आप दिन के सातों दिन बाबा श्याम को किसी भी दिन बाबा श्याम को अर्जी लगा सकते हैं। श्याम भक्तों, ऐसा माना जाता है कि अति शुभ दिन अगर बाबा श्याम से अर्जी या ardas लगाई जाए तो बाबा श्याम जल्द सुनते हैं और जल्द manokamna पूर्ण करते हैं। श्याम भक्तों, आपने सुना होगा कि बाबा श्याम परीक्षा लेते हैं, तो अपने सबसे प्यारे भक्तों की परीक्षा तो वो लेते ही लेते हैं। यानी कि बाबा श्याम से जो सच्चे मन से सच्चे भाव के साथ ardas लगाता है, बाबा श्याम उसकी पुकार को जरूर सुनते हैं और उसकी अर्जियों को जल्द पूर्ण करते हैं। तो श्याम भक्तों, अति शुभ दिन कौन-कौन से होते हैं वो भी मैं आपको बता देता हूँ। तो श्याम भक्तों, अति शुभ दिन जो होते हैं वो एकादशी का दिन है, जो सबसे अति शुभ दिन माना जाता है। इसके अलावा आप द्वादशी पर बाबा श्याम को अर्जी लगा सकते हो। इसके अलावा आप जैसे बसंत पंचमी है, इस दिन बाबा श्याम को अर्जी लगा सकते हो। और भी बहुत सारे ऐसे दिन आते हैं जब बाबा श्याम को आप प्रसन्न कर सकते हो, खुश कर सकते हो और बाबा श्याम से ardas लगा सकते हो। तो श्याम भक्तों, कोई भी शुभ दिन हो या अति शुभ दिन हो, उस दिन बाबा श्याम को आप याद करके अर्जी लगा सकते हैं, बाबा श्याम से प्रार्थना कर सकते हैं। तो श्याम भक्तों, बाबा श्याम को अर्जी कैसे लगाएंगे, किस प्रकार से लगाएंगे, ये भी हम आपको वीडियो में बताएंगे। परंतु श्याम भक्तों, अब बात करते हैं कि बाबा श्याम को अर्जी लगाने के पास हमारे पास किन किन चीज़ों का होना अति ज़रूरी है, यानी कि किन चीज़ों के साथ हम बाबा श्याम को प्रसन्न करेंगे, बाबा श्याम को ardas लगाएंगे, अर्जी लगाएंगे। तो श्याम भक्तों, हमारे पास सबसे पहले होना चाहिए एक सूखा नारियल, यानी कि इस तरह का एक सूखा नारियल आपके पास होना चाहिए और इस सूखे नारियल से हम बाबा श्याम को खुश करेंगे, बाबा श्याम को प्रसन्न करेंगे। आप में से बहुत सारे ऐसे श्याम भक्त होते हैं जो कि पूछते हैं, क्या हम पानी वाले नारियल के साथ अर्जी लगा सकते हैं? तो श्याम भक्तों, आप सभी को बता दूं कि आप पानी वाले नारियल से भी अर्जी लगा सकते हैं, परंतु पानी वाला नारियल जो होता है वो विशेष परिस्थितियों में यूज़ किया जाता है। यानी कि आप सभी जानते हैं कि पानी वाला जो नारियल होता है वो माता रानी को समर्पित किया जाता है या किसी भी देवी देवताओं को समर्पित किया जाता है। यानी कोई भी शुभ दिन होता है, यानी किसी चीज़ का हम उद्घाटन करते हैं, यानी हमने कोई नया वाहन खरीदा है या कोई घर खरीदा है या कोई भी हमने कोई नई वस्तु लाए हैं, तो उस समय हमें पानी वाले नारियल की आवश्यकता होती है और उस नारियल को हम वहाँ पर समर्पित करते हैं, यानी फोड़ कर उस चीज़ का उद्घाटन करते हैं, उस चीज़ पर हम खुशी व्यक्त करते हैं। यानी माता रानी को प्रसन्न करना है तो माता रानी को एक भेंट करते हैं, यानी यानी नारियल को वहाँ समर्पित करते हैं। पानी वाला नारियल का जो यूज़ होता है वहाँ पर ज़्यादातर होता है, परंतु अर्जी और अरदास के लिए अति शुभ माना जाता है सूखे नारियल के द्वारा। अगर आपके पास पानी वाला नारियल है तो पानी वाले नारियल का जब पानी सूख जाए तो उस सूखे नारियल से भी आप अर्जी अरदास लगा सकते हैं। परंतु अगर उसके अंदर पानी है तो पानी के साथ आपको अर्जी लगानी है, अरदास लगानी है, तब भी आप लगा सकते हैं। परंतु ऐसा माना जाता है कि अर्जी जो जल्द पूर्ण होती है वो सूखे नारियल के द्वारा बाबा श्याम अति प्रसन्न होते हैं और सूखे नारियल के द्वारा ही हम बाबा श्याम को अर्जी लगाते हैं। तो श्याम भक्तों, इस तरह का हमारे पास जटा वाले ना तो श्याम भक्तों हमारे पास इस प्रकार का जटा वाला नारियल होना चाहिए। अब आप देखेंगे ये नारियल छिला नहीं है, तो इस नारियल को छील लेना है, यानी कि ये जो जटा दिख रही है आपको, ये जटा लगी रहनी चाहिए, जटा को नहीं छीलना है, सिर्फ ऊपर ऊपर का जो ये सख्त वाला हिस्सा है इसको छील के बाहर कर देना है और इस तरह से जटा लगी रहनी चाहिए। तो इस तरह का नारियल आपके पास होना चाहिए श्याम भक्तों। अब इस नारियल के साथ साथ आपके पास होना चाहिए एक मौली, यानी कि मौली यानी कलावा। ये श्याम भक्तों इस तरह का एक कलावा होना चाहिए। तो इस तरह का एक कलावा होना चाहिए। इसके साथ साथ आपके पास होना चाहिए रौली, रौली यानी कि सिंदूर आपके पास होना चाहिए लाल कलर का। और उसके साथ साथ आपको चाहिए ग्यारह रुपये की दक्षिणा और साथ ही चाहिए आपको सवा मीटर का एक लाल कपड़ा और उसके साथ चाहिए आपको एक बॉल पेन, यानी कि लाल कलर का आपके पास एक बॉल पेन होना चाहिए। जो पेन आप लाएंगे उस वो जो पेन होगा एकदम नया होना चाहिए। और ध्यान रखें जिस दुकान से आप लेकर आएंगे उस पेन को, उसे आपको वहाँ चला के भी नहीं देखना है कि वो पेन सही चल रहा है या नहीं चल रहा है। यानी हम पेन जब लेते हैं तो घिस के देखते हैं पहले, वो नहीं करना है, आपको सीधा उस पेन को अपने घर लेकर आना है। और उसके साथ एक चाहे तो आप कॉपी भी खरीद सकते हैं, नई कॉपी जो है हिंदी की वो आप ले सकते हैं श्याम भक्तों। हालांकि उसमें से आपको एक पेज की ज़रूरत पड़ेगी, हालांकि अगर आपके पास कोई अगर पेज है, प्लेन पेज है घर में कॉपी में, तो उस पेज का भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं। परंतु जब आप एक पेन खरीद रहे हैं तो एक कॉपी भी बीस रुपए की ले ही सकते हैं और वो कॉपी आपके किस काम आएगी वो भी मैं आपको इस वीडियो के माध्यम से ही बताऊंगा। तो श्याम भक्तों, इस प्रकार से आपने वो सारी चीज़ें ले ली हैं जो आपको इस अर्जी के लिए ज़रूरत पड़ेगी। इसके साथ साथ श्याम भक्तों बहुत सा इसके साथ साथ श्याम भक्तों आपको बता दूं, हमने एक वीडियो में आपको बताया था कि जल के द्वारा संकल्प लेकर अर्जी लेने का, यानी कि उसमें क्या होता था कि हम जल लेकर हाथ में संकल्प लेते थे। हम बाबा श्याम को अर्जी लगा रहे हैं उसके लिए सबसे पहले संकल्प लेते थे। तो देखिए, जो मैंने आपको सामान बताया है वो सारी चीज़ें आपके पास होनी चाहिए। इसके साथ साथ इस अर्जी को लगाने के लिए जिस दिन आप इस अर्जी को लगाएंगे उस दिन सुबह सुबह जल्दी उठना है आपको। उठने के बाद नहा धो लेना है। नहा धोने के बाद सबसे पहले बाबा श्याम की पूजा करनी है घर में सुबह सुबह अच्छी तरीके से आप घी का दिया जलाकर बाबा श्याम की पूजा करें, बाबा श्याम का मंत्र का उच्चारण करें, बाबा श्याम की आरती करें और जिस और जिस नारियल को आप अर्जी लगाने के लिए लाए हैं बाबा श्याम के समक्ष, उस नारियल को रखें, उस नारियल की पूजा अर्चना करें। उसके बाद आप उस नारियल से बाबा श्याम की अर्जी लगाएंगे, ardas लगाएंगे। तो श्याम भक्तों, अपने घर के मंदिर में सबसे पहले उस नारियल को रख दीजिए और उसके बाद उस नारियल के ऊपर आप एक स्वास्तिक बना लीजिए। स्वास्तिक जो आपको बनाना है वो सिंदूर से आपको स्वास्तिक बना लेना है और उस नारियल को मंदिर में रखकर भगवान के समक्ष हाथ जोड़कर अच्छी तरीके से puja paath कर लीजिए और उसके बाद आरती कर लीजिए। आरती हो जाने के बाद बाबा श्याम को वहाँ मन ही मन कहिए, हे बाबा श्याम, इस नारियल के द्वारा मैं आपके समक्ष अर्जी लगा रहा हूँ या लगा रही हूँ। बाबा श्याम, हमारी ऐसी ऐसी व्यथा है, हमारी ऐसी ऐसी कामना है, कृपया करके हमारी इन बातों की लाज रख लीजिएगा। इस तरह से बाबा श्याम को मन ही मन आपको प्रार्थना करना है। हालांकि अर्जी हमें कागज पर लिखनी है, जो लिखेंगे वो हमें बताना नहीं है किस प्रकार से हमें क्या लिखना है, वो हम कागज पर लिखेंगे और उस नारियल के साथ बांधेंगे और सीधा हमें पुजारी जी महाराज को जाकर देना है। श्याम भक्तों, इस तरह से जब आप पूजा कर लेते हैं, बाबा श्याम से आराधना कर लेते हैं, बाबा श्याम से कह देते हैं, उसके बाद आपको क्या करना है, उसके बाद उस नारियल को हमें वहाँ से उठा लेना है, यानी कि अपने घर के मंदिर से उठा लेना है और उसके बाद उस नारियल के साथ हमें अर्जी लगाना है और किस तरह से कैसे बांधना है वो चीज़ें हम आपको आगे अब बताने जा रहे हैं। तो श्याम भक्तों, आपने बाबा श्याम की पूजा कर ली घर में अच्छे तरीके से, आपने बाबा श्याम को पुष्प अर्पण कर दिया, आपने नारियल के ऊपर पुष्प अर्पण कर दिया। पुष्प अर्पण करने के साथ साथ आपने ये नारियल ले ली है। इस नारियल के द्वारा अब हम अर्जी लगाएंगे। तो श्याम भक्तों, ये जो मौली है, मौली हमारे पास है, यानी कि अब हम पहले क्या करेंगे, बाबा श्याम को जो हम पेन लेकर आए हैं, कॉपी लेकर आए हैं, उसमें बाबा श्याम को हम अर्जी लिखेंगे। और अर्जी लिखते समय एक चीज़ का ज़रूर ध्यान रखिएगा, जो हम बाबा श्याम को अर्जी लिख रहे हैं वो ऐसा नहीं है कि पूरे एक पेज का भर के लिखना है।
कोशिश करिए कि वो अर्जी जो है दो लाइन में समाप्त हो जाए, यानी कि दो लाइन में आप सारी बात बाबा श्याम को बोल दें, जो जो भी आप बाबा श्याम से कामना रखते हैं। परंतु जो लाइन आप लिखेंगे उसमें आपको नकारात्मक शब्दों का प्रयोग नहीं करना है, यानी जो भी आप लिखेंगे उसमें ना शब्द का प्रयोग ना करें, यानी कि नहीं, ना, ये ऐसे शब्दों का प्रयोग बिल्कुल ना करें। और उसके साथ आप बाबा श्याम को ardas लिखें, यानी कि दो लाइन में आप बाबा श्याम को ardas लिख दीजिए एक कागज़ पर। और ardas लिखने के बाद आपको करना क्या है, जो आपने जो दक्षिणा ली है वो जो दक्षिणा है उसी कागज़ में लपेट कर और उसके बाद आपको करना क्या है, तो श्याम भक्तों आपने अर्जी लिख ली है। अर्जी लिखने के बाद उसको अलग रख दीजिए। अगर आपने सवा मीटर का लाल कपड़ा चढ़ाया है, उस लाल कपड़े के साथ आपको अब क्या करना है, नारियल जैसे आपने ले लिया है, नारियल लेने के बाद आपको क्या करना है, इस प्रकार के नारियल में आपको एक कपड़ा जो आपने लिया है लाल कलर का कपड़ा, ये कपड़ा तो मैं सिर्फ आपको ये दिखाने के लिए दिखा रहा हूँ कि इस तरह का एक कपड़ा होना चाहिए। हालांकि ये चुन्नी है, आपको अगर लाल कपड़ा ना मिले तो इस प्रकार का आप एक चुन्नी वगैरह भी ले सकते हैं जो कि सवा मीटर का होना चाहिए। वैसे तो गमछा जो होता है वो ज़्यादा चढ़ाना ज़्यादा शुभ माना जाता है क्योंकि वो किसी के काम आ जाता है। अब इस प्रकार का अगर आप कपड़ा लेते हैं तो इस कपड़े को आपको करना क्या है, इस तरह से लपेट देना है पहले। हालांकि आपने इस नारियल में स्वास्तिक बना ली है, आपने इस नारियल की पूजा कर ली है बाबा श्याम के समक्ष। तो श्याम भक्तों इस तरह से हमने इसे लपेट लिया है। आप देखेंगे इस तरह से आप लपेट लेंगे तो इस तरह से कुछ आपको दिखेगा। ये अभी मैंने इसमें दक्षिणा वगैरह नहीं रखा क्योंकि दक्षिणा मैं ऊपर से लगाऊंगा, अर्जी जो है ऊपर से लगाऊंगा, क्योंकि अगर मैंने अर्जी और दक्षिणा दोनों अंदर रख दी है तो आप पुजारी जी महाराज को दूंगा तो पुजारी जी महाराज इसको ऐसे ही लेकर रख देंगे, यानी अगर ऊपर में रहेगा तो वो मेरी अर्जी को निकाल लेंगे, दक्षिणा वो निकाल लेंगे और अर्जी को निकाल लेंगे और नारियल जो रहेगा वो नारियल को वहीं पर वो रख लेंगे। तो श्याम भक्तों इस तरह से मैंने कपड़े में बांध लिया है। अब इसके ऊपर जो मैंने अर्जी लिखी है, यानी कि हमने जो भी अर्जी लिखी है कागज़ वाली, हमने जो पेज में अर्जी लिखी है उस पेज को वहाँ से फाड़ लेना है। फाड़ने के बाद उस अर्जी को फोल्ड कर लेना है और उसमें दक्षिणा रख देनी है अपनी। दक्षिणा रखने के बाद, फोल्ड करने के बाद आप चाहे तो एक लिफाफे के अंदर भी रख सकते हैं और उस लिफाफे को इसके ऊपर रखने के बाद इसको हमें बांधना है मौली से। इस प्रकार की एक मौली होती है, इस मौली से इसमें हमें बांधना है। तो श्याम भक्तों हम बांध लेते हैं और कितनी बार बांधेंगे, इसमें आप पाँच बार, सात बार, ग्यारह बार बांध सकते हैं। तो जैसे आपकी श्रद्धा हो उस हिसाब से आपको बांधना है। बाबा श्याम का मंत्र का जाप करते हुए ओम श्री श्याम देवाय नमः, ओम श्री श्याम देवाय नमः, ओम श्री श्याम देवाय नमः, ओम श्री श्याम देवाय नमः।
ओम श्री श्याम देवाय नमः। ओम श्री श्याम देवाय नमः। ओम श्री श्याम देवाय नमः। इस तरह से श्याम भक्तों मैंने इसको बांध लिया है। अब हमें क्या है, इसमें गांठ लगा देनी है ताकि ये नारियल को कहीं भी हम टांग सके। अगर पुजारी जी महाराज को नहीं दे सके तो इसको हम टांग सके। तो मैंने तो इसको सात बार में बांधा है, तो आप चाहे तो पाँच बार बांध सकते हैं, सात बार बांध सकते हैं, ग्यारह बार बांध सकते हैं। आपकी यानी जितनी बड़ी आपकी मौली होगी, मौली के हिसाब से आप बांध सकते हैं। और बांधने के बाद कुछ इस तरह से ये हमारी arji वाली नारियल बंध गई है। arji वाला नारियल तैयार कर लिया है इस तरह से धागे के साथ बांध के। ये हमारी बाबा श्याम को समर्पण है। ये arji वाला नारियल सिर्फ यहाँ पर मैंने जो है दक्षिणा वाला जो कागज़ है वो नीचे रहेगा। अगर हम पुजारी जी महाराज के हाथ में देंगे तो क्या करेंगे पुजारी जी महाराज, वो कागज़ को निकाल लेंगे और arji आप चाहे तो उनको बोल के बाबा श्याम को वहीं पर पढ़वा लीजिए, उनसे कहिए कि मेरी arji को पढ़ दीजिए। वहीं पर वो बाबा श्याम को ध्यान करके या बालाजी के मंदिर में देंगे तो वहाँ पर बाबा श्याम को ध्यान करके वो आपकी arji को पढ़ देंगे और जो दक्षिणा होगा वो अपने पास रख लेंगे। तो दक्षिणा कितना देना है वो आपके ऊपर है, ग्यारह रुपये, इक्कीस रुपये, इक्यावन रुपये जो है आप इसके साथ लगा सकते हैं, रख सकते हैं। अगर आप किसी पंडित को वस्त्र भेंट करना चाहते हैं तो वस्त्र के रूप में उसको वस्त्र मिल जाता है, यानी ये तो चुन्नी है, आप चाहे तो एक गमछा चढ़ा सकते हैं ताकि उस पुजारी के किसी काम में आ जाए वो चीज़। और दूसरा ये है कि दक्षिणा आपने दे ही दिया, और तीसरा बात ये है कि आपने फल तो समर्पित कर ही दिया और उस जो arji आपने लगाई वो पुजारी जी महाराज ने पढ़ ही दिया। तो इस तरह से एक arji पूरी होगी जो आपने बाबा श्याम से पूजा करते समय बोली थी arji के समय, उस arji को उस तरह से बाबा श्याम को समर्पण किया। arji बनाने के बाद इसको अपने घर में रख सकते हैं और जब भी आप khatu dham जाएं तो khatu dham में इस arji को जाके समर्पण करें तो ज़्यादा बेहतर रहता है, क्योंकि बाबा श्याम का darbar है, बाबा श्याम वहाँ पर प्रत्यक्ष रूप से विराजते हैं। तो khatu dham के लिए इस तरह की arji विशेषकर बनाई जाती है और khatu dham में जाकर समर्पण करना ये अपने आप में एक बड़ी बात होती है। हालांकि श्याम भक्तों, आसपास में श्याम बाबा के बहुत सारे मंदिर होते हैं, उनकी भी मान्यता है, परंतु अगर आपकी जब इच्छा करे कि हम अति शुभ मुहूर्त पे और बाबा श्याम के darbar जाने का सोच रहे हैं, अब आपको लग रहा है कि अगले महीने आप darbar जाने वाले हैं, बाबा श्याम की दर्शन करने के लिए जाने की इच्छा रखते हैं, उस समय आप इस arji को बना सकते हैं। उससे पहले से बनाकर आप अपने घर में रख सकते हैं और जब भी बाबा के darbar जाएं तो इस तरह से बाबा श्याम के darbar में इस arji को साथ में लेकर जाएं और वहां जाकर आप khatu dham में जाकर बाबा श्याम को ये arji वाला नारियल दिखा दें वहीं पर। और दिखाने के बाद बहुत सारे लोग ये arji वाला नारियल वहीं रेलिंग में बांध देते हैं, तो आप भी चाहे तो बांध सकते हैं और नहीं बांधते हैं तो वहाँ पर पुजारी जी महाराज के हाथ में दे सकते हैं। अब आप में से बहुत सारे श्याम भक्त बोलेंगे कि arji वाला नारियल तो वहाँ कोई लेता ही नहीं है, हम दूसरी लाइन से जाते हैं, पुजारी जी महाराज सामने रहते हैं, तो अर्जी वाला नारियल देना किसे है, तो सिंहपोल बालाजी का मंदिर पड़ेगा, तो वहाँ पुजारी जी महाराज बैठते हैं। उन पुजारी जी महाराज के हाथ में ये नारियल को आप दे सकते हैं और वो रखते हैं, ले लेते हैं और आप उनके समक्ष बोल सकते हैं कि पुजारी जी महाराज इसमें अर्जी है, आप कृपया करके इस अर्जी को पढ़ दीजिए। परंतु ध्यान रखें वो अर्जी सिर्फ दो लाइन की होगी, तीन लाइन की होगी, तो पुजारी जी महाराज वहीं पर आपकी अर्जी को पढ़ देंगे और जो दक्षिणा होगा वो दक्षिणा वहीं पर वो समर्पण कर देते हैं, यानी कि गुल्लक में डाल देते हैं, नहीं तो वो उनको समर्पित हो जाता है जो उस अर्जी को पढ़ता है। यानी कि आपके आंखों के सामने अर्जी उन्होंने पढ़ दी है, परंतु बहुत अधिक ज़्यादा भीड़ हो जाने के बाद ऐसा संभव नहीं हो पाता कि सभी की अर्जियों को पढ़े, परंतु अर्जी वो अपने पास रख लेते हैं और बाद में उस अर्जी को पढ़ देते हैं। तो ऐसी कोई चिंता की बात नहीं कि आपकी नारियल को ले लिया और अर्जी को नहीं पढ़ा गया, तो ऐसी कोई चिंता ना करे। आपका काम था बाबा श्याम के darbar तक उस अर्जी को लगाना, बाबा श्याम को उस अर्जी को दिखाना, जो आपने वहाँ darbar में जाके कर दिया है, बाबा श्याम को दिखा दिया है, अब वो बाबा श्याम को समर्पण हो चुका है। सिंहपोल बालाजी महाराज जी के पंडित जी हैं, आप वहाँ बालाजी के भी दर्शन कर लेंगे और बालाजी के दर्शन करने के बाद पुजारी जी का आशीर्वाद ले लीजिए कि आप वहाँ दंडवत प्रणाम करके बाबा श्याम को प्रणाम करिए और उसके बाद अपनी अर्जी को पूर्ण करने के लिए जल्द से जल्द बाबा श्याम से प्रार्थना करिए। श्याम भक्तों, अगर आप सिंहपोल बालाजी के मंदिर में नहीं अर्जी दे पाए तो कोई निराश की बात नहीं है। अगर आप नॉर्मल लाइनों के द्वारा आप निकल आए हैं बाबा श्याम को दिखा के, तो आप नॉर्मल लाइनों से अगर बाहर की तरफ आ गए हैं तो बाहर आने के बाद जो बाबा श्याम का जहाँ पूछताछ केंद्र है, पूछताछ केंद्र के बगल से एक गणेश जी का एक छोटा सा मंदिर है ऑन रोड पर, जहाँ पर मिठाई विठाई की दुकान है, वहीं पर पास में एक गणेश जी का छोटा सा मंदिर है। तो उस मंदिर में पुजारी जी महाराज बैठते हैं, वहाँ पर भी उस अर्जी को दिया जाता है, यानी वो नारियल वाला अर्जी वहाँ पर भी ग्रहण कर लेते हैं। अगर आप नॉर्मल लाइनों से आ गए, यानी कि सिंह द्वार से नहीं आके नॉर्मल लाइन से बाहर की तरफ आ गए हैं, यानी बाबा श्याम के darbar पे जय श्री श्याम लिखा हुआ है बड़ा बड़ा, अगर आप बाबा श्याम के darbar के बाहर ही है मंदिर, वहाँ पर पुजारी जी महाराज को दे दीजिए, वो आपके समक्ष अर्जी पढ़ देंगे, वहीं नारियल रख लेते हैं और वहीं पर आप बाबा श्याम को अर्जी अरदास लगा दीजिए, क्योंकि आप ऑलरेडी बाबा को दिखा के आ चुके हैं अर्जी वाला नारियल। तो इस तरह से श्याम भक्तों बाबा श्याम को ये अर्जी वाला नारियल आप समर्पण कर सकते हैं, समर्पित कर सकते हैं। आप में से बहुत सारे श्याम भक्त पूछेंगे तो श्याम भक्तों आप आसपास के मंदिर में भी अर्जी समर्पण कर सकते हैं, ये आपकी ऊपर पूर्णतः निर्भर करता है। परंतु ध्यान रखें श्याम भक्तों, अगर आप किसी बड़े काम के लिए अर्जी अरदास लगा रहे हैं तो darbar में अर्जी लगाना एक अपने आप में बहुत बड़ी बात होती है। और ये अर्जी अरदास अगर आपको लगता है कि तीन महीने के अंदर पूरी नहीं होती तो एक बार फिर से बाबा श्याम को ये अर्जी अरदास दोबारा से लगा सकते हैं। श्याम भक्तों, अब आप बोलेंगे हमने बाघा से अभी अर्जी लगाई है, अभी हमने इससे लगाई है, फिर आप वो बता रहे हो, तो ऐसी कोई बात नहीं है। श्याम भक्तों, आपने नारियल वाले से अर्जी लगाई है तो लगा दी है तो कोई बात नहीं है, और अगर बाघा से लगाई है तो वो बाघा से अपने बाबा श्याम को अर्जी लगाई, यानी बाबा श्याम का बाबा श्याम से लिपटा हुआ वस्त्र है तो उसका एक अपना अलग महत्व है, वो अपने घर के मंदिर में रखा है, परंतु ये बाबा के darbar में जाकर रखना है, बाबा श्याम को समर्पण करना है, तो इस अर्जी का अलग ही इम्पोर्टेंस है, अपना अलग महत्व है। तो श्याम भक्तों, इस तरह से बाबा श्याम को प्रसन्न करने के लिए अर्जी ardas लगाइए, बाबा श्याम की कृपा आपके पूरे परिवार पर बनी रहेगी। और अर्जी लगाने के बाद थोड़ा पेशेंस रखिए, अर्जी किस रूप में पूरी होगी, कब पूरी होगी, ये तो बाबा श्याम जानते हैं। श्याम भक्तों, अगर बाबा श्याम आपकी अर्जियों को पूरी नहीं कर पाते समय पर, तो एक चीज़ याद रखिएगा कि बाबा श्याम अभी आपकी परीक्षा लेना चाहते हैं, और जब आप परीक्षा में सफल हो जाते हैं तो बाबा श्याम आपकी अर्जियों को जल्द से जल्द पूर्ण करते हैं। तो होपफुली श्याम भक्तों पूरी बात समझ में आई होगी। और श्याम भक्तों एक विशेष बात का और ध्यान रखिएगा, फाल्गुन का मेला जब भी आता है बाबा श्याम का, जब भी मेला आता है बाबा श्याम का, उस समय समय में इस तरह की अर्जियां बहुत ही लगाई जाती हैं बाबा श्याम के darbar में। और कहते हैं कि बाबा श्याम के darbar में यानी कि फाल्गुन मेले में इस तरह की बाबा श्याम को अगर अर्जी इस तरह से अगर लगाकर darbar में रख दिया जाए और बाबा श्याम को समर्पण कर दिया जाए तो बाबा श्याम उसके सभी काम बना देते हैं। यानी कि अति शुभ दिन माना जाता है फाल्गुन मेला का दिन। फाल्गुन मेला का जो दिन रहता है वो अति शुभ है, बसंत पंचमी का दिन अति शुभ है। और इसके अलावा आप एकादशी के दिन बाबा श्याम को इस तरह की अर्जी लगा सकते हैं। परंतु श्याम भक्तों, अर्जी भी सोच समझ के लगानी चाहिए। ऐसा नहीं है कि हर दूसरे दिन अर्जी लगा रहे हैं, हर तीसरे दिन अर्जी लगा रहे हैं, हर चौथे दिन अर्जी लगा रहे हैं, तो ऐसी बात नहीं है। अर्जी एक बार लगाइए और ऐसी लगाइए कि बाबा श्याम हाथों हाथ उस बात को पूरी कर दें, manokamna पूर्ण कर दें। श्याम भक्तों, मिलते हैं एक नई वीडियो में, तब तब तक के लिए आप सभी श्याम भक्तों को जय श्री श्याम।